ओम शान्ती, ओम शान्ती, ओम शान्ती, आज आप सभी सुनना चाह रही हैं कि साकार बाबा के साथ का अन्वव, शानती इस्थम के सामने वाला ट्रेनिंग सेंटर, तो वो बन गया था कमरा नीचे का चार पांच, जो पार्टी आई थी उसी में सोती थी, पहले तो किराय का मकान लिया जाता था तो उसमें ऐसे करते थे कि एक की तकिया इधर एक की इधर और दोरों के पाउं एक तरफ ये बीच में जैसे पट्टी है और हर एक अपने सिर के पास ही अपनी अटैची पेटी रखता था जगा नहीं थी कि यहां अगले काउंटर है या तो सिर के नीचे तकिया तकिया के साथ अपनी अटैची पेटी खड़ी करके खोलना है तो गिरा के खोलो फिर कड़ी कर दो तो रात को बाबा उसमें पैन में कच्चे कोईले की आग और यह धूब दीप जिसमें चंदन का बुरादा गूगल लोबान यह सम मिक्स तो बाबा उसको सुलगा के सब जगा करते थे कमरे में सुद्धी करण तो मुझे ले जाते थे बाबा साथ जाते थे तो करीब करीब बहुत लोग सोई हुए थे थे कोई जगे हुए होते थे तो मैं सारे कमरे में घूमा के फिर निकाला दी तो बाबाने का बची तुमने कुछ चेक किया मेरा काम था धूमा देना मैंने दे दिया धूब दी कहा देखो ये इन में से तीन प्रकार के लोग हैं एक तो तमो गुणी निंद में सो रहे हैं दूसरा रजो गुणी निंद में सो रहा है और तीसरा सतो गुणी तो सतो रजो तमो तीन की निंद है इसमें फिर बाबाने पहचान बताई कि जो सोते समय से लगरा ना बार सरलचित है निश्चिंत है रिलेक्ष है एक योगी जीवन है ये सतो-गुणी नीद है और जिसके चेहरे से कुछ वैसा था है बाव कहे रहां जो गुणी नीद है और जिसका असीर एक तरफ है हाथ एक तरफ है टांग दूसर तो बाबा ने ये पहचान बता दी कि सोना है तो तो वहाँ एक सीख वहाँ मिल गई फिर बादे का बच्ची और कुछ तुमने चेक किया सब के पाउं देखो तो किसी के पाउं तो बिलकुल साफ है किसी के कम साफ किसी के एक दम गंदा तलवे आइं अजय का बच्ची इसका असर मस्तिस्ख पर पड़ता है और ब्राहमनों के तो चरनका संतों के तो चरनकी महिमा है कहते हैं आप मेरे घर में अपना चरन गुमाएं संतों के चरनधो धो धो के लोग पीते हैं तो चरन कमल जहाऊ गया है तो ये इसका पाउं देखो, मेरा पाउं गंदा न होना चाहिए, कुछ भी हो जाए, पाउं कुछ चार बार साफ करना पड़े, तो पाउं के रेखाओं में तल्वे में गंदगी न हो, वो बाबा ने एक सफाई सिखा दी, कहा नहीं कि तुम अपने पार साफ करो, लेकिन वो भी काम करते रहे, तो एक एक बात बाबा सिखाते रहे, बताते रहे, कुमाते रहे, सोना है तो कैसे, उठना है तो कैसे,